महिलाओं की तरफ से मैं बहुत संख्शेप में बोटी सी बात आपसे अपील करना चाहती हूँ जो कोम अपनी बढाई करती रहती है अपना आत्म चिंतन नहीं करती उसकी गती रुक जाती है प्रगती की पहले भी बात कही गई लेकिन मैं तीन चीजों की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहती हूँ हमारी युवापिडी बड़ी आकरशित हो रही है एक नशे की आदर एक अपराधों की तरफ आकरशन और एक लापरवा तेज ड्राइविंग के प्रती आकरशन महिलाओं के नाम से लोटरी डाली एप्लिकेशन लगाते हैं और महिला जो घर की लक्षमी होती है उसका नाम बजार में दारू के ठेके के ऊपर लिग देते हैं एक खास चीज जो मैंने देखी बड़ी नकारात्मत अपनी अपनी जाती के अपराधियों का पक्ष लेना शिरू कर दिया है सबने पितर बना दिया है अपनी अपनी जाती के अपराधियों को ये अपराधी खुद बरबाद होते हैं और अपने पीछे पूरी युवा ये था पहलवानी में अपराद के कारण आज दिल्ली में जेल की सलाखों के पीछे बैठे हैं ये हमारे लिए दुख की और शर्म की बात है और तीसरी चीज तेज ड्राइविंग एक लाख युवक बाकी बड़े उम्र के लोग अलग हैं एक लाख युवक जान गवाते हैं ह वो लाश में बदल जाता है क्या बीटती होगी उस मां के उपर जो अपने जाते हुए बेटे की पीठ देखती है और आते हुए बेटे का मुह नहीं देख पाती है आप लोग क्या सोचते हैं अगर आप अपनी पावर दिखाना चाते हैं तो मिलखा सिंग की तरह तेज दो होती अगर आप सोचते हैं कि आप बड़े हैंडसम और डैशिंग दिखते हैं तेज गाड़ी भगाते हुए आप डैशिंग हैंडसम नहीं दिखते आप लापरवा दिखते हैं आप बेपरवा दिखते हैं आप बेवकूफ दिखते हैं इसलिए कम से कम सडक पर जब भी गा जाते हैं जो लोग छोटी आमदनी में बच्चों को पढ़ाते हैं उनकी पूरी उम्र खप जाती है अपने बच्चों की जिन्दगी बनाने में और उसके बाद दुक्का विशह है बड़ा पीड़ा दायक सीन में कई जगह देखती हूं कि एक माबाप मेहनत करते हुए हातों में आईटन पढ़ जाते हैं एडियां फट जाती हैं कपड़े मेले फट जाते हैं और उसके बाद जब बेटे को पढ़ा लिखा कर तयार करते हैं उसके बाद पढ़ी लिखी बड़े घर की थोड़ी बेटी आ जाती है तो माबाप की तरफ ध्यान नहीं देते हैं आज हमा आजकुमार की तरह पालते हैं, आपकी भी ड्यूटी है, जैसी आपकी हैसियत है, बुढ़ापे में उनको बादशाओं की तरह से रखिए, उनकी सेवा कीजिए, इस तरह से माता-पिता की सेवा कीजिए, वो अपनी जिंदगी आपके लिए कुर्बान कर देते हैं, और जास्ट बात जो मैं कह रही हूँ, बेटियों को समझदार बनाईए, बेटियों को बेटा मत बनाईए, क्योंकि बेटे तो लापरवा होते हैं, बेटियों को समझदार बेटी बनाईए, जब वो घर से बाहर जाती है, तो उसको समझाईए कि वो साथ अपने घर की इज़त ले करके जाती है बेटियों को समझाईए कि कैसे लोग मिठी मिठी बातों का जाल लेकर शिकारियों की तरह से घूमते हैं और अपनी बेटी को संसकार दीजिए कि वो जिस घर में जाए अपने सास ससूर की सेवा करे आज कल मैंने नया ट्रेंड देखा है बेटियां मा मम्मी क की तो बहुत चिंता करती है लेकिन सास की चिंता नहीं करती है यह गलत चीज है औरत घर की धूरी होती है अगर व्रद्य लोगों की चिंता नहीं करेंगे तो हमारे व्रद्य लोगों को सुर्क्षा कैसे मिलेगी उन्हें सम्मान कैसे मिलेगा इनकी जिन्दगी खुश कैसे होगी इसलिए कोई भी कौम तभी आगे बढ़ती है जब वो संस्कारवान हो जब वो मेहनती हो जब वो शिक्षा पर ध्यान दे हमने यह सब किया है मैं आपको बधाई देती हूं